वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल को प्रेस कर दीजिए। नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका kichha station से बहुत बहुत स्वागत है। kichha station को अमृत स्टेशन बनाया जाएगा, जैसा कि अभी हाल ही में रेलवे ने निर्णय लिया है। चुनिंदा स्टेशन को अब अमृत स्टेशन के रूप में डेवलप किया जाएगा, तो इसमें पैसा लगाया जाएगा, जो इसका इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बेहतर किया जाएगा। kichha station पर अभी जो पैदल पुल का निर्माण है वो अभी इनकम्प्लीट है, अधूरा है, उसमें अधिक प्रोग्रेस अभी तक देखने को नहीं मिल पा रही है। जो यहाँ पर एफओबी बनाया जाना है, आप देख सकते हैं फाउंडेशंस बना करके कुछ उसमें फिलिंग कर दी गई है, जो उसकी नींव होती है फाउंडेशन में, लेकिन अभी जो उसका स्ट्रक्चर है पूरा उसको खड़ा किया जाना बाकी है। और इसी के कारण लोगों को यहाँ पर एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म जाने में, चाहे बुज़ुर्ग हों महिलाएँ हों, उनको ट्रैक को फांद करके जाना पड़ता है जब यहाँ पर दो ट्रेन्स खड़ी हो जाती हैं। और साथ ही साथ अब नया वर्ष आ गया है, वर्ष 2023, तो देखना होगा kichha station से खटीमा स्टेशन के बीच जो रेल लाइन बनाई जानी थी वो प्रोजेक्ट भी अभी तक लटका हुआ है। और इसमें उत्तराखंड के वर्तमान हमारे जो मुख्यमंत्री जी हैं पुष्कर सिंह धामी जी, उनको भी इंटरेस्ट लेना चाहिए। साथ ही साथ रेल मंत्री जी को भी, अश्विनी वैष्णव जी को देखना चाहिए कि ये रेल प्रोजेक्ट जो लटका हुआ है, रेल लाइन का काम, इसको जल्द से जल्द पूरा किया जाए, ताकि फिर जो नानक मत्ता होते हुए सितारगंज हमारा जो इंडस्ट्रियल एरिया है उसको भी फ़ायदा होगा। साथ ही साथ टनकपुर की दिशा से लाल कुआं की दिशा में आना आसान हो जाएगा, छोटा रास्ता हो जाएगा। देहरादून जाने के लिए भी एक वैकल्पिक मार्ग बन जाएगा लाल कुआं होते हुए। तो इस पर अब ध्यान देना चाहिए, क्योंकि सारे प्रोजेक्ट्स उत्तराखंड के भी बहुत लटके हुए हैं, लंबित हैं। चाहे हम काशीपुर धामपुर रेल लाइन की बात करें, ये देखिए यहाँ पर एफओबी नहीं है तो लोग किस प्रकार से ट्रैक्स को कूद करके बाहर आ रहे हैं अपनी सवारी पकड़ने। यहाँ पर अगर आपको कोई बस या ऑटो लेना है तो मुख्य स्टेशन की बिल्डिंग जो प्लेटफॉर्म नंबर एक के बाहर मुख्य रोड पर आप निकलते हैं तो सभी लोग देखिए जो ट्रेन अभी बरेली की दिशा से आई है, यहाँ पर सवारियाँ किस प्रकार से दो नंबर प्लेटफॉर्म पर ट्रेन रुकी है तो उतर करके ट्रैक्स को फांद करके लोग निकल रहे हैं। तो एफओबी यहाँ पर बहुत समय से लंबित है, जिसका निर्माण अब लगता है कि वर्ष 2023 में कुछ गति पकड़ेगा कार्य। और अमृत स्टेशन के रूप में kichha station भी अब डेवलप किया जाएगा। तो यहाँ पर देखिए किस प्रकार से महिलाएँ और बुजुर्ग देखिए ट्रैक को क्रॉस कर रहे हैं। तो एफओबी का निर्माण जल्द से जल्द होना चाहिए यहाँ पर kichha station पर। महिलाएँ हैं, बच्चे हैं, ताकि फिर ट्रैक से कूद करके ट्रैक के ऊपर इस प्रकार से पार करने में दुर्घटना भी होती है, चोट लगने का भी डर होता है। और बाउंड्री वॉल भी दो नंबर प्लेटफॉर्म के बाद में एक यहाँ पर बनाई जानी चाहिए ताकि जो आवारा पशु हैं वो फिर kichha station के प्लेटफॉर्म्स पर ना आए। शेल्टर्स भी थोड़े बढ़ाने चाहिए, तो नंबर प्लेटफॉर्म पर भी कुछ बड़े शेल्टर भी दो लगाने चाहिए। यहाँ पर किच्छा एक बड़ा स्टेशन है, आप कह सकते हैं उत्तराखंड का प्रवेश द्वार है ये। यहीं से आगे उत्तराखंड सब शुरू हो जाता है पूरा और उधम सिंह ज़िले में आता है, उधम सिंह नगर डिस्ट्रिक्ट में kichha station. Rudrapur जाने के लिए यहाँ पर सवारियाँ उतरती हैं अधिकांश, जो कि बहुत बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया है। तो उम्मीद है कि इन बिंदुओं पर अब रेल मंत्री जी भी ध्यान देंगे, साथ ही साथ हमारे उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी भी ध्यान देंगे, ताकि kichha khatima rail line जो डिमांड है लोगों की, उत्तराखंड के लोगों की, बहुत लंबे समय से ये डिमांड चली आ रही है, क्योंकि इस रेल लाइन के बनने से जो व्यापारी वर्ग है उसको भी फ़ायदा होगा, पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा। नानक मत्ता में गुरुद्वारा है वर्ल्ड फेमस, सभी जानते हैं, तो पर्यटन के लिए भी और लोकल लोगों की आवाजाही के लिए भी kichha khatima rail line का बनना बहुत ज़रूरी है। और बहुत लंबे समय से ये परियोजना जो है कागज़ों में लटकी पड़ी है, इस पर बात आगे नहीं बढ़ पा रही है। तो वर्ष 2023 में जैसा आप सब जानते हैं कि रेल बजट अब आम बजट के साथ आता है और फरवरी में बजट आने की उम्मीद है, जैसा कि आप सब जानते हैं। तो इस बार रेल में उत्तराखंड की जो परियोजनाएँ हैं, जो लंबित परियोजनाएँ हैं, उनके लिए क्या कुछ होता है ये देखने वाली बात होगी। और इसीलिए चूँकि अभी बजट आने में समय है, हम लोग उत्तराखंड के जितने भी हमारे विशेषकर टनकपुर, खटीमा और किच्छा इस क्षेत्र के लोग हैं जिनकी ये बहुत लंबे समय से मांग है kichha khatimarailline की, तो इसलिए ही जो हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी हैं उत्तराखंड के पुष्कर सिंह धामी जी और माननीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी, हम लोग इस वीडियो के माध्यम से इसीलिए इस बात को उठा रहे हैं बजट से पूर्व कि आने वाले समय में कम से कम इस परियोजना के ऊपर अब कार्य शुरू हो, इसका जो डीपीआर है वो देखा जाए, क्योंकि सर्वे कई बार हुआ और इसका जो प्रोजेक्ट रिपोर्ट है वो भी एक बनाई गई थी, लेकिन कुछ बात आगे नहीं बढ़ी। और ये परियोजना किच्छा से खटीमा को जोड़ने की जो है रेल लाइन से, ये कागज़ों में ही सिमट के रह गई है। तो इस पर अब अमल होना चाहिए, कुछ कार्य आगे बढ़ना चाहिए।